Hello everyone, welcome to my channel BK Munna Lal. आज मैं आपको eleventh English prose reader book Hornbill के lesson two we are not afraid to die if we can all be together से long AnswerType Question discuss करने वाला हूँ। यदि अभी तक आप मेरे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, जिससे आप मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त कर सकें। तो आइए शुरू करते हैं long AnswerType Question from the lesson we are not afraid to die if we can all be together. Question है, what inspired the author to undertake such a risky voyage? What was his experience? What inspired the author to undertake such a risky voyage? ऐसी जोखिम भरी समुद्री यात्रा करने के लिए लेखक को किसने प्रेरित किया? What was his experience? उसका क्या अनुभव था? आंसर देखते हैं इंट्रोडक्शन से। The lesson we are not afraid to die if we can all be together depicts a realistic experience by the narrator Jordan Cook in his own family, in his own life with wife, son, daughter and two crewmen. प्रस्तुत पाठ we are not afraid to die, हम मरने से नहीं डरते, if we can all be together, यदि हम साथ साथ हो सकते हैं, लेखक या वर्णनकर्ता जॉर्डन कुक के खुद के जीवन में उसकी पत्नी, पुत्र और दो नाविकों के साथ उसके वास्तविक अनुभव का चित्रण करता है। प्रस्तुत पाठ में we are not afraid to die if we can all be together में लेखक जॉर्डन कुक, वर्णनकर्ता जो है जॉर्डन कुक, अपनी पत्नी, पुत्र और पुत्री तथा दो नाविकों के साथ अपने जीवन का एक वास्तविक अनुभव प्रस्तुत करता है। They fought a war with water in the sea for their survival. उन्होंने अपने जीवन के लिए समुद्र के पानी से एक युद्ध लड़ा था, एक संघर्ष किया था। इसका वर्णन वह इस लेसन में करता है। सेकंड पॉइंट है the narrator's dream to duplicate the world round.
Narrator's dream to duplicate the world round. पूरी दुनिया का चक्कर दोहराना, पूरी दुनिया का चक्कर लगाने का स्वप्न। लेखक के मन में एक स्वप्न था कि वह पूरी दुनिया का चक्कर समुद्री जल मार्ग से लगाएगा। ये इसका पॉइंट है दूसरा। अब देखते हैं। The narrator was a young businessman. वर्णनकर्ता एक युवा व्यापारी था। But he nursed a dream to do something big, to go round the world in a boat. परंतु उसके मन में एक स्वप्न था कुछ बड़ा करने का, कि वह एक नाव से दुनिया के चक्कर लगाएगा, दुनिया का एक चक्कर लगाएगा एक नाव में जाकर के। He wanted to duplicate the achievement of Captain James Cook who had made the record 200 years ago. वह 200 साल पहले कैप्टन जेम्स कुक के द्वारा दुनिया का जो चक्कर है लगाने का एक रिकॉर्ड बनाया गया था, उस उपलब्धि को वर्णनकर्ता दोहराना चाहता था। कैप्टन जेम्स कुक के द्वारा 200 साल पहले जल मार्ग से दुनिया का चक्कर लगाया गया था, एक चक्कर लगाने की उपलब्धि की गई थी, उसी को वर्णनकर्ता दोहराना चाहता था। He was dreamer, he was a dreamer and adventurer and fighter to the bone. वह एक सपने देखने वाला, एक साहसी और दिल से सेवा करने वाला व्यक्ति था, हड्डियों की सेवा करने वाला व्यक्ति था। हड्डी सेवा, हड्डी सेवा का माना बहुत दिल से सेवा करने वाला व्यक्ति था। The sea voyage was risky. समुद्री जल यात्रा खतरनाक थी, जोखिम से भरी थी। The southern Indian Ocean was dangerous. दक्षिणी भारतीय महासागर खतरनाक था। Yet nothing could dampen his spirit. फिर भी कोई भी चीज़ उसके उत्साह को कम नहीं कर सकी, उसे निरुत्साहित नहीं कर सकी। थर्ड पॉइंट है नारेटर्स एक्सपीरियंस, लेखक का अनुभव। The narrator's experience in the sea was very bad. समुद्र में लेखक का अनुभव बहुत बुरा था। And his family had a narrow escape, और उसका परिवार बाल बाल बचा था। The angry sea waves rose as high as his main mast. नाराज समुद्र की लहरें मेन मस्तूल के बराबर ऊंची उठ रही थीं। The waves ripped open a hole on the deck.
लहरों ने उसके डेक को चीर कर एक छेद कर दिया था। The waves damage the side board and plank. लहरों ने उसका साइड बोर्ड, साइड का तख्ता और जो बोर्ड्स थे उनको नष्ट कर दिया था। The narrator has badly hurt. वर्णनकर्ता बुरी तरह जख्मी हो गया था। His daughter Sui also got injured on the head. उसकी पुत्री सुई भी सर में, सर से जख्मी हो चुकी थी। डेथ सीम्स सर्टेन, मृत्यु निश्चित प्रतीत हो रही थी। The pumps got blocked and extra pumps went out of order. जो नाव में पानी निकालने के पंप्स थे वो बंद हो गए थे और अतिरिक्त पंप भी काम नहीं कर रहे थे। But the stars favoured his brave and bold family. परंतु भाग्य ने इस बहादुर और साहसी परिवार का साथ दिया। They manage to survive what seemed like sure death. जब ऐसा प्रतीत हो रहा हो कि मृत्यु निश्चित है, ऐसे में उन्होंने अपने जीवन को बचा लिया, सुरक्षित कर लिया। आशा है डियर स्टूडेंट ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और वीडियो के अंत में मैं अन्य लॉन्ग AnswerType Questions की लिंक दूंगा, वहां जाकर आप उनको भी तैयार कर सकते हैं। Thanks for watching.